Hey hello friend, welcome guys one second so new video. दोस्तों बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है यहाँ पे ये वीडियो बनाना तो नहीं चाह रहा था, बट अनफॉर्चुनेटली ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाना पड़ा। एक्चुअलिटी में कल रात में जब मैं अपने समर को ऑन कर रहा था, आपको पता ही है इस समय जो है बारिश का मौसम है, तो मैं अपने आप को ओवरहेड जो टैंक है मेरा वाटर का उसको मैं फुल रखना ही पसंद करता हूँ इस दौरान भी, क्योंकि लाइट की कटौती कब हो जाए कुछ पता नहीं है। बट सडनली कल रात को जब मैं इसको चालू करने गया तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम देखने को मिला। स्टार्ट तो हो रहा है मेरा स्टार्टर, जो मेरा Sumrsible का जो पंप है वो स्टार्ट तो हो रहा है, बट एम्पियर रेटिंग कुछ ज़्यादा ले रहा है, मतलब अबव ट्वेंटी का ये एम्पियर रेटिंग जा रहा है। अप्रॉक्स ये ट्वेल्व टू फोर्टीन एम्पियर पे वर्क करता था, बट सडनली जब मैं इसको कल ऑन किया और काफ़ी समय के बाद मैं सोचा चलो कल अंदर बाल्टी में एक पानी भर लेता है जो पीने के लिए होता है अपना बाल्टी, वो अलग से मैं बाल्टी को पिकअप करता हूँ अपने समर से डायरेक्ट। तो कल समस्या मेरे को देखने को मिला, तो चलिए मैं इसको ओपन करता हूँ। तो ओपन करने इसको ओपन कर लेते हैं यहाँ पे। सो फ्रेंड्स, जैसे मैंने इसको ओपन किया ना, तो ओपन करने के बाद यहाँ पे मेरे को कोई भी इसमें प्रॉब्लम नहीं देखने को मिली। जैसे कि आपको पता है कि मेरा जो समर है वो अराउंड 230 फीट जो है नीचे गया हुआ है, अंडरग्राउंड मेरा इतना नीचे है, 230 फीट जो इसका वाटर लेवल है वो 230 फीट पे नीचे है, ठीक है। तो इतना नीचे मेरा समर गया हुआ है और जो मेरा समर का पंप है वो अराउंड 180 के आसपास में पंप लगा हुआ है, ठीक है। बट यहाँ पे सडनली जब मैं इसको कल स्टार्ट करने की कोशिश किया तो यहाँ पे कई सारे प्रॉब्लम मिले। जब मैंने इस स्टार्टर बॉक्स को मैंने ओपन किया, बहुत समय के बाद मैं इसको सही ढंग से स्टडी करने की कोशिश किया तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसी चीज़ मिले जो कमी है इसमें, ठीक है। तो इसको क्या क्या अपग्रेड करना है वो सारे मैं आज वीडियो पे बताऊंगा आपको। फिलहाल दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए, चैनल को SCBRIBE कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और जो इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करने जा रहा हूँ, शायद आपको यूट्यूब में ये वीडियो कहीं भी ना मिले, आपको बहुत सारे मिल जाएंगे वहाँ पे स्टार्टर रिलेटेड जो Connection बताए गए हैं, कैसे कैसे Connection करना है, बट कोई भी आपको ये नहीं बताया है किसी ने भी अगर प्रॉब्लम आती है तो कैसे उसको रेक्टिफाई करनी है, ठीक है। तो वीडियो पे बनी रहेगा। मैं अभी आपको ले चलता हूँ स्टार्टर बॉक्स के ऊपर क्लोजिंग से और वहाँ पर दिखाता हूँ कि एक्चुअलिटी में क्या प्रॉब्लम हुआ है मेरे पास। सो फ्रेंड्स, अभी आप देख रहे होंगे सामने जो है लूवी का जो है Sumrsible Controller यूनिट है। यहाँ पे यहाँ पे एम्पेयर रेटिंग दिया हुआ है, यहाँ पे वोल्ट दिया है। ये पुश बटन है, इस पुश बटन को अगर मैं प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे वोल्टेज दिखाता है, ठीक है। अभी लाइट नहीं है इस समय, और ये मेरा ऑन का, ये मेरा ऑफ का, ठीक है। तो कल क्या हुआ, अचानक जब मैं इसको ऑन किया तो ये एम्पियर रेटिंग 20 के ऊपर चला गया, ठीक है। उसके बाद काफ़ी एक्चुअली मैंने ध्यान नहीं दिया था, मैं ऑन करके अंदर चला गया क्योंकि रात को करीब करीब ग्यारह बजे के आसपास मैंने सब ऑन किया था। बट थोड़े समय के बाद, पाँच मिनट के बाद मैं जब पानी भरने के लिए गया, फ्रेश पानी जो हम पीते हैं उसको फिल्टर में डालने के लिए, तो वहाँ पे पानी आ नहीं रहा था। मैं सडनली मैं सोचा क्या हो गया, स्टार्टर बंद क्यों हो गया, लाइट तो आ रही है। मैं जब बाहर आके चेक किया तो यहाँ पे देखा कि एम्पियर रेटिंग बहुत ज़्यादा जा रहा था। मैंने तुरंत ही इसको बंद कर दिया, ठीक है। अगर उस दौरान भी अगर ज़्यादा चल गया, अभी भी मैं डाउटफुल में हूँ क्योंकि पाँच मिनट अराउंड मेरा चल चुका था समर, और ज़्यादा चलने में क्या होता है कि ओवर हीट हो जाती है और वाइंडिंग शॉर्ट होने के चांसेस होती है ग्राउंड के साथ, ठीक है। तो ये मैंने जैसे कि इसको ओपन किया, यहाँ पे देख सकते हैं इसको मैंने ओपन किया और यहाँ पे आप देख रहे होंगे यहाँ पे जो है मेरा ऑन का स्विच, ये ऑफ का स्विच है। यहाँ पे जो दो ऑक्सिलरी लगी हुई है और यहाँ पे एक ऑक्सिलरी लगा हुआ है, ये एन, ये जो है एन सी है, ये दो एन ओ है और यहाँ पे एम्पियर मीटर और वोल्ट मीटर है, एक यहाँ पे इंडिकेटर दिया हुआ है और यहाँ पे दो कैपेसिटर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये जो है मेरा कॉन्ट्रैक्टर है, यहाँ से कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू जो है ये वर्क करता है। और यहाँ पे जो ये आप तीन वायरिंग देख रहे होंगे ये मेरा Sumrsible को जाता है। और यहाँ पे जो है ना दो कैपेसिटर यूज़ किया गया है, ठीक है, एक स्टार्ट कैपेसिटर और एक रनिंग कैपेसिटर, ठीक है। तो ये दो कैपेसिटर में भी अगर आपका कोई भी एक कैपेसिटर खराब हो जाता है तो भी प्रॉब्लम आ जाती है आपको, ठीक है। तो जैसे कि मेरे को कैसे पता चला कि कौन सा कैपेसिटर खराब हो गया, देखिए दोस्त यहाँ पे डायरेक्ट सप्लाई आती है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कहाँ से आता है। ये देखिए ये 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 वाला जो पॉइंट है ये मेरा कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू आ रहा है, ठीक है, यहाँ से आ रहा है। और एक ये भी कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू आ रहा है, ये देखिए यहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे दो कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू आ रहे हैं और ये दोनों जो है एक ये दोनों यहाँ से आ रही है मेरा होते हुए वोल्ट मीटर से और एक एम्पियर मीटर से, जो एक डायरेक्ट सप्लाई है, एक डायरेक्ट सप्लाई आ रही है यहाँ पे और एक मे बी हो सकता है न्यूट्रल। तो फ्रेंड्स जैसे कि देख रहे होंगे यहाँ पे जो है हमारा दो एक फेस और न्यूट्रल आया हुआ है, ये मेन सप्लाई है हमारा। और यहाँ से जो है ये निकल के यहाँ से निकलते हुए ये आया है आपका यहाँ पे और ये जो है एम्पियर मीटिंग में सीरीज होते हुए फिर आगे कॉन्ट्रैक्टर पे, ठीक है। कॉन्ट्रैक्टर में आगे यहाँ पे यहाँ पे आपको पास थोड़ा दूर से दिखा देता हूँ, यहाँ से मेन सप्लाई निकला और यहाँ पे एम्पियर मीटर के थ्रू होते हुए यहाँ से निकलते हुए कॉन्ट्रैक्टर में आ गया एक, और एक मेरा यहीं से जो है डायरेक्ट न्यूट्रल मेरा यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब जब मेरा ये कॉन्ट्रैक्टर ऑन होगा, जब मैं इसको ऑन करूंगा पुश बटन से, तब ये मेरा कॉन्ट्रैक्टर होल्ड होगा और यहाँ से फेस, एक फेस डायरेक्ट चला जाएगा, एक न्यूट्रल चला जाएगा और एक स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है, ये स्टार्टिंग पॉइंट है बीच वाला, ये कैपेसिटर के थ्रू आया हुआ है, ये जो नीचे वाला कैपेसिटर देख रहे हैं स्टार्टिंग कैपेसिटर है और एक ये वाला देख रहे हैं ये रनिंग कैपेसिटर है, ठीक है। अपना जो Sumrsible होता है वो इंडक्टिव सिंगल फेज Sumrsible होता है, तो वहाँ पे आपको जो है एक इसको जो है मान सकते हैं ये स्टार्टर जो है ना डुअल टाइप स्टार्टर होता है यहाँ पे। और जब भी इसको मैं ऑन करेंगे तो पहले स्टार्टिंग वाला कैपेसिटर उसको टॉक देता है, उसका रनिंग कैपेसिटर इसमें वर्क करता है, ठीक है। तो अभी क्या है एक्चुअलिटी में यहाँ पे जो है वोल्टेज आना चाहिए, बट यहाँ पे सप्लाई नहीं आ रहा था, इसमें सप्लाई आ रहा था, इसमें सप्लाई नहीं आ रहा था। तो अभी मैं ये दोनों कैपेसिटर को चेंज करता हूँ फटाफट। तो चलिए चेंज कर लेते हैं, चेंज करने के बाद मैं आपको प्रोसीजर दिखाता हूँ, ठीक है। सो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख रहे होंगे मैंने कैपेसिटर जो है वहाँ से निकाल दिया है, जो अपना स्टार्टिंग कैपेसिटर है इसको मैंने रिमूव कर दिया। यहाँ पे देख रहे होंगे बहत्तर माइक्रोफेट चार सौ चालीस वोल्ट का कैपेसिटर है। मे भी हो सकता है ये स्टार्टिंग कैपेसिटर हो सकता है ख़राब हो गया हो, लेकिन जब भी इसको निकाले ना तो ये दोनों पॉइंट को जो है ना आपको शॉर्ट कर लेना है, क्योंकि इसमें चार्ज होता है और ये आपको नुकसान पहुंचा सकता है, ठीक है। तो अभी मैं मार्केट से एक और कैपेसिटर लेके आया हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कैपेसिटर जो है बहत्तर माइक्रोफेट का 440 वोल्ट का कैपेसिटर है, 50 हर्ट्ज पे वर्क करता है और 5% के साथ टॉलरेंस है और मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है और ऐसी कैप्टन इंडिया का बना हुआ है। तो यहाँ पे हम तार को पहले छील लेते हैं, यहाँ पे दोनों को हम छील लेते हैं।
और फ्रेंड्स ये हमने पूरा छील दिया है, अब इसको हम वहाँ पे कनेक्ट करेंगे। तो कनेक्ट करने के लिए हमें एक और कैपेसिटर का रिक्वायर्ड होगा, जो दूसरा कैपेसिटर है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे 120 ऑब्लिक 150 माइक्रोफेरेड दो सौ पचहत्तर वोल्ट। ये 250 वोल्ट का था मेरे पास लगा हुआ, बट 250 वोल्ट का नहीं मिला तो मैंने 275 वोल्ट का ये जो कैपेसिटर लिया है, इसको भी हम कनेक्ट करेंगे उस पर। तो सो फ्रेंड्स ये देख रहे होंगे यहाँ पे जो है दोनों कैपेसिटर को मैंने ले लिया है यहाँ पे, और एक को मैंने यहाँ पे ट्विस्ट कर दिया है। ये ट्विस्ट वाले पोर्शन को हम येलो वाले में कनेक्ट करेंगे, यानी वाई वाले फेस में कनेक्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए फटाफट हम कनेक्ट कर लेते हैं। मैं आपको चाहता हूँ फ्रेंड्स अगर आपको दिख नहीं रहा हो, क्योंकि एक्चुअल में ये इस जगह पे है, यहाँ पे मैं कुछ कर नहीं पाऊँगा आपके लिए, अभी मैं बाद में दिखा दूंगा आपको, बट अभी फ़िलहाल मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ यहाँ पे। तो चलिए मैं इसको टाइट कर देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। अभी ये वाले कैपेसिटर को हम यहाँ पे रखते हैं साइड में, और जो दूसरा पॉइंट है वो दूसरा पॉइंट इसमें कनेक्ट था हमारा, तो यहाँ पे हम इसको कनेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे इसको ट्विस्ट कर लेते हैं, जो अपना स्टार्टिंग कैपेसिटर था, ठीक है। यहाँ पे ट्विस्ट कर दिया है। अब इसको जो है रेड वाले फेस में रखना है, ठीक है। तो रेड वाले फेस में इसको भी हम कनेक्ट कर लेते हैं, कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसको कनेक्ट करनी होगी और टाइट कर दे टाइट कर दिया हमने पूरा बराबर। और ये वाला कैपेसिटर का हमारा काम हो चुका है। चलिए इसको हम यहाँ पे डाल देते हैं जगह पे, और ये हो चुका है कनेक्ट हमारा। और दूसरा वाला जो कैपेसिटर है हमारा, ये वाला कैपेसिटर है, इसको हम बाहर निकाल लेते हैं। ये प्लास्टिक का था, बट प्लास्टिक का हमें मिला नहीं मार्केट में, तो अब इसकी जगह पे हमने दूसरा वाला कैपेसिटर लिया हुआ है। चलिए इसको भी यहाँ पे हम ओपन कर लेके निकाल देते हैं, और यहाँ से ये हमने निकाल दी, और यहाँ से भी हम इसको भी निकाल देते हैं। ये निकाल दिए फ्रेंड्स, और ये हमने निकाल दी है। इसका Wire काफ़ी लंबा था, तो अभी रखते हैं इसको साइड में। हो सकता है मे बी ये सही हो, बट अभी पता नहीं इसका। तो अभी तक तो ये डिस्चार्ज कर दिया हमने इसको। तो फ़िलहाल ये कैपेसिटर तो मेरे को सही लग रहा था, तो एक्चुअलिटी में इसको मैं सो फ्रेंड्स फाइनली जो है हमने यहाँ पे जो है कैपेसिटर चेंज कर दिया, एक ही कैपेसिटर चेंज किया, ये अभी हमें सही लग रहा था, इसको अभी हमने चेंज नहीं किया है। फिलहाल अभी हम चालू करके देखते हैं, उसके बाद लेट सी देखेंगे। देखिए यहाँ पे जो है ये स्टार्टर कैपेसिटर है जो अपना Seventy two microfarad four forty volt का जो कैपेसिटर है। और साथ में इसी में जो है एक यहाँ पे जो है सीरीज में लगाया गया है पुश बटन के थ्रू। तो ये जो अपना रनिंग कैपेसिटर, ये स्टार्टिंग कैपेसिटर बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पुश बटन के थ्रू जो है यहाँ पे दिया गया है। और ये ये वाला सप्लाई देख रहे होंगे, ये आया हुआ है और ये यहाँ पे गया हुआ है, यानी ये सीरीज में कनेक्ट है अपना पुश बटन के थ्रू। और ये अपना तीन जो है Sumrsible को Connection किया हुआ है। और बाकी जो इसमें कुछ भी नहीं है। यहाँ पे एक एमसीबी पॉइंट दिया हुआ है, इसको बंद कर सकते हैं आप एमसीबी का। और यहाँ पे कॉन्टेक्टर है, बाकी एम मीटर के थ्रू आपको पता है कि एम मीटर के थ्रू जो है मेन फेस कंट्रोलिंग है आपका कॉन्टेक्टर के थ्रू, ठीक है। तो चलिए फटाफट इसको ओपन करते हैं और चालू करते हैं। चालू करने के बाद आपको दिखाते हैं कि इसमें कुछ हुआ है या नहीं हुआ है, जो अपना प्रॉब्लम था वो सॉल्यूशन सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। सामने यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे भी इंडिकेट दिया हुआ है दो जो है 230 वोल्ट एसी फेस और न्यूट्रल। और यहाँ पे आपको दिखा है मेन वाइंडिंग, सेकेंडरी वाइंडिंग और यहाँ पे कॉमन पॉइंट है, यानी आर वाई बी बनाया गया है। सिंगल फेस से जो है थ्री फेसेस को बनाया गया है, यानी डबल फेस पे ये वर्क करेगा आपका। तो चलिए फटाफट हम इसको सप्लाई ऑन करते हैं। अभी सप्लाई मैंने कट, काट रखा है, अभी सप्लाई ऑन करते हैं, इसका स्टार्ट करके देखते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ है या नहीं हुआ है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे कनेक्ट कर दिया हमने, चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करने के बाद अभी भी 20 एम्पीयर के आसपास ये लोड ले रहा है, तो हो सकता है मे भी कुछ और प्रॉब्लम है इसमें, अभी देखते हैं, लेट्स सी और कुछ इसमें हो सकता है क्या। और चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो काफ़ी लेंथी हो चुका है, तो हो सकता है Sumrsible में प्रॉब्लम आ चुकी है, और तो नेक्स्ट वीडियो पे मिलेंगे आपको।